निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए गठित भारत संयुक्त अरब अमीरात विशेष कार्यबल की पहली बैठक सोमवार को Abu Dhabi में संपन्न हो गई। इस बैठक की अध्यक्षता संयुक्त अरब अमीरात के दौरे पर गए भारतीय वाणिज्य मंत्री आनंद शर्मा और Abu Dhabi crown prince court के अध्यक्ष शेख हामिद बिन जायद अल नाहयान ने की। बाद में पत्रकारों से बातचीत करते हुए वाणिज्य मंत्री आनंद शर्मा ने बताया कि बैठक में द्विपक्षीय सहयोग और निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए कई अहम फैसले हुए। इनके तहत यूएई ने भारत में आधारभूत क्षेत्र की परियोजनाओं में दो बिलियन डॉलर का निवेश करने का फैसला किया है। दोनों देश भारत में रणनीतिक तेल रिजर्व बनाने की दिशा में मिलकर काम करेंगे। आधारभूत संरचना, ऊर्जा, व्यापार निवेश, विनिर्माण, तकनीक और उड्डयन आदि क्षेत्रों में सहयोग के लिए पाँच उपसमितियों का गठन किया जाएगा। इनके अलावा दोनों देशों ने अफ्रीका समेत तीसरी दुनिया के देशों में आधारभूत ढांचे, तेल और गैस खोज की परियोजनाओं पर भी मिलकर काम करने का फैसला किया है। इसके साथ ही दोनों देश निवेश की संभावनाओं की पड़ताल करेंगे और निवेश को कानूनी संरक्षण देने के लिए द्विपक्षीय निवेश प्रोत्साहन और संरक्षण समझौते पर आगे बढ़ेंगे। यूएई की ओर से अपने यहाँ की कंपनियों की निवेश संबंधी समस्याओं को उठाए जाने के बारे में आनंद शर्मा ने कहा कि एक समिति का गठन किया जाएगा जो कानूनी दायरे में संभावित कदमों के बारे में उपाय सुझाएगी। दुबई से अतुल कुमार तिवारी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, DD News.